रुपिय का गिरना जारी है, शहर शहर बेकारी है, बिजनिस स्टैंडर्ड ने अपनी रिपोर्ट में इस बात का खुलासा किया है कि भारतिय रुपिया एशिया में सबसे खराब हालत में है, डॉलर के मुकाबले में रुपिया का मूल्य लगातार गिरता जा रहा है, रिपो बिजनिस सरकार से डॉलर में मजबून होता जा रहा है, जुर्पिया कमजोर होता जा रहा है, विश्व व्यापार में भारत तिक नहीं पाएइदा है, उसको सहना मश्किन होता है, और तिल्जी के सरकार जवाब नहीं दे रही है, कि नेपाल का रुप्या कोई प्राब्लम नहीं है, बंदलादेश की करंसी को कोई प्राब्लम नहीं है, पाकिस्तान की करंसी को कोई प्राब्लम नहीं है, स्री लंकार की करंसी को कोई प्राब्लम नहीं है, हमारे अरोस पढ़ोस में छोटे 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 देशों को भ डॉलर के मुकाबले में कोई नुक्षान नहीं हो रहा है देश जानना चाहता है तो लानमत्री ऐसा क्या कारण है कि आज अखेला हिंदुस्तान का रुपया डॉलर के मुकाबले गिर्ता ही चला गया और क्यों चला गया नरेंद्रदास मोदी की सरकार की तरह रुपया भी अपनी आबरूख होता जा रहा है रुपय का गेड़ना सिर्फ आर्थिक कारणों से नहीं है देश में आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक अराजकता फैला दी गई है